नमस्कार दोस्तों। दोस्तों अगर आप दुबले पतले हैं और भूख नहीं लगती है, कमज़ोर हैं आप और शरीर नहीं बन रहा है, तो ये वीडियो देख लीजिए, बहुत काम का वीडियो है और पूरा देखिएगा। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में जो घंटी वाला निशान है उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो ये जो दोस्तों सेट बताने वाला हूँ ये उन लोगों के लिए है जिनको खाना शरीर को नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा खाते हैं और फिर भी शरीर को नहीं लग रहा है, या फिर भूख नहीं लग रही है, कमज़ोरी महसूस होती है, दुबले पतले हैं, चक्कर आते हैं, काम में मन नहीं लगता है, या फिर हड्डियों में दर्द रहता है, उन लोगों के लिए ये वीडियो है और उन लोगों के लिए ये पूरा सेट लेके आया हूँ, पूरा कोर्स लेके आया हूँ। कैसे आपने इसको लेना है, कब तक इस्तेमाल करना है, क्या साइड इफ़ेक्ट है, क्या फ़ायदे हैं, सभी बातें इसमें बताने वाला हूँ आपको। तो सबसे पहले दोस्तों है Prosup powder. और दोस्तों जितनी भी मेरे पास दवाइयाँ हैं ये जेनरिक है, ठीक है, कम प्राइस वाली, मतलब कम रेट में मिल जाती हैं। आप इनकी जगह पे एथिकल प्रोडक्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। जैसे कि आप इसकी जगह पे आप प्रोटीन एक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है, ब्रांडेड जो आता है प्रोटीन एक्स उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो Prosup powder है मेरे पास और मेडले कंपनी का है, इसका एम आर पी साढ़े तीन सौ होता है ये, लेकिन ये जेनरिक है तो बहुत कम प्राइस में आपको मार्केट में मिल जाएगा, ठीक है। और इसमें प्रोटीन पाउडर और विटामिन्स, मिनरल्स सभी प्रकार के इसमें डाले गए हैं जो कि हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। और दूसरी जो दवाई है वो है साइप्रोहेप्टाडिन टैबलेट है, ठीक है। इसकी जगह पे आप practin tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो बहुत सस्ती होती है, बीस रुपये इसका एम आर पी है, लेकिन ये जेनरिक है तो काफ़ी कम प्राइस में मिल जाती है। तो और जो तीसरी दवाई है वो है मल्टीविटामिन कैप्सूल, जो कि rbc केयर के नाम से है, यूरो केयर कंपनी का है। मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स एंड एंटीऑक्सीडेंट इसमें डाला गया है जो कि शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। जैसा कि आप इसकी लिस्ट देख सकते हैं, काफ़ी लंबा है, तो आप पॉज करके पढ़ लीजिएगा, मैं पढ़ूंगा तो वीडियो बहुत लंबा बन जाएगा। इसका एम आर पी डेढ़ सौ रुपये है, लेकिन दोस्तों ये जेनरिक दवाई है तो आपको कम प्राइस में मिल सकती है, ठीक है। तो चलिए ये तो हो गया दवाइयों की जानकारी। अब इसको लेना कैसे है ये भी बता देता हूँ। दोस्तों ये पाउडर आपने लेना है दूध में डाल के, एक गिलास चम्मच, एक गिलास दूध लेना है, बिल्कुल प्योर दूध होना चाहिए, उसमें दो चम्मच डालने हैं आपने और अच्छी तरह से घोल के, उबला दूध हल्का गर्म होना चाहिए, उसमें घोल के आपने सुबह शाम सुबह शाम लेना है लगातार, ठीक है। और जो दूसरी दवाई है ये practin tablet है, इसको सुबह शाम सुबह शाम लेना है लगातार आपने, ठीक है, खाना खाने के बाद। और ये कैप्सूल है rbc केयर, इसका एक कैप्सूल रोज़ लेना है आपने खाना खाने के बाद, चाहे दोपहर को ले लेना ज़्यादा बढ़िया रहेगा, दोपहर का दोपहर एक टाइम लेना है आपने, दूध के साथ में इसको भी लेना है, ठीक है। ये पानी के साथ लेना है, ये दोनों दूध में लेने हैं, ठीक है। इसको मिला के लेना है और इसके साथ पीना है आपने दूध एक गिलास, ठीक है।
और इससे क्या होगा कि दोस्तों अगर आपको भूख नहीं लग रही है, आपके शरीर को खाना पीना नहीं लग रहा है, कमज़ोरी महसूस है, दुबले पतले हैं, तो वो प्रॉब्लम आपकी बिल्कुल ठीक हो जाएगी, शरीर बनना धीरे धीरे चालू हो जाएगा। लेकिन दोस्तों इन दवाइयों को आपको रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा। पहले दस दिन इस्तेमाल करके देखना, आपको कुछ फ़ायदा लगेगा तो आगे कंटिन्यू करना, नहीं तो कोई और दवाई देख लेना। क्योंकि दोस्तों मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कई लोगों को ये नहीं सूट होती है, तो वो लोग बोलेंगे कि आपने तो कहा था कि जल्दी आराम हो जाएगा, ऐसा नहीं हुआ। तो देखिए आपको अगर अच्छा मतलब इसका रिज़ल्ट मिलता है तो अच्छी बात है, ठीक है, इन दवाइयों का। तो पहले आपने इनको इस्तेमाल कर लेना है, दस दिन इस्तेमाल करके देखना है, ठीक है। ये बीस ले आना, ये एक पत्ता और एक पाउडर, आपको कुछ फ़र्क लगता है तो आप इसको कंटिन्यू कीजिएगा, ठीक है। और इसके आपकी भूख खुल जाएगी, ठीक है, भूख लगने लगेगी, खाना आपके शरीर को लगने लगेगा। इसको लगातार इस्तेमाल कीजिएगा, जैसे कि आप तीन महीने तक इसका इस्तेमाल कीजिएगा। जैसे कि आपकी भूख लगना शुरू हो जाएगी तो आप इसको धीरे धीरे बंद कर दीजिएगा, ठीक है। इन दोनों को कंटिन्यू रखिएगा, ठीक है। जैसे कि आप मान लीजिए महीना भर इसको महीना भर नहीं सॉरी बीस दिन आप इस टैबलेट को ले लेते हो, बीस दिन में आपकी भूख जो है चालू हो जाती है, आप खाना वगैरह अच्छा खाने लगते हो, तो इसको बंद करके आप इन दोनों को चालू रखिएगा, ठीक है। और अगर आपको दस दिन में ही कोई फ़र्क नहीं लगता है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम लगती है, तो आप इसे बंद कर सकते हैं। तो ये इसका तरीका होगा खाने का, ठीक है। तो जो इसके साइड इफ़ेक्ट है, नुकसान है, वो भी मैं बता देता हूँ दोस्तों। इनको लेने से आप अगर इसे इन सबको एकदम से बंद करते हो, तुरंत ही बंद कर देते हो, जैसे कि आप इसको महीना भर लेके आपकी सेहत वगैरह बन जाती है, आप इसे तो एकदम से बंद कर देते हो, तो आपको इसका साइड इफ़ेक्ट ये हो सकता है कि आप पहले जैसे हो जाओगे, आपकी भूख भी बंद हो जाएगी, ठीक है। तो आप इसे धीरे धीरे बंद कीजिएगा, जैसे कि पहले सुबह शाम लेते थे, फिर एक टाइम ले लेना, फिर हफ्ते में एक बार, ऐसे एक एक दिन आ, मतलब गैप करके, दो दिन का गैप, तीन दिन का गैप, हफ्ते का गैप, फिर दो हफ्ते का गैप, ऐसे धीरे धीरे बंद कर देना आप इसे, ठीक है। तो तीन महीने तक आप इसे रेगुलर इस्तेमाल करना, ठीक है। तो इसको लेने से देखिए शरीर में आपको फिंसियाँ वगैरह निकल सकती हैं अगर गर्मियों में लेते हो, ठीक है, खुजली हो सकती है या फिर गैस बन सकती है, पेट में दस्त लग सकते हैं, ये सब इसके नुकसान हो सकते हैं, रिएक्शन हो सकते हैं। ऐसी प्रॉब्लम आपको पहले दिन से ही लगती है तो आप इस प्रोडक्ट को, इन दवाइयों को बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा। और बिना डॉक्टर की सलाह के आपने इन दवाइयों का इस्तेमाल नहीं करना है। जहाँ से आप इसको परचेस करते हो उस फार्मासिस्ट से आप सलाह ले लेना कि हम ले सकते हैं, या फिर आपकी पहले से कोई दवाइयाँ चलती हैं वो भी बता देना, या फिर आपके कोई फैमिली डॉक्टर है तो उनसे भी आप कंसल्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके करना ना भूलेगा। धन्यवाद।